कभी कभी सोचता हूँ, यदि मैंने सारसों का नृत्य न देखा होता तो मैं सचमुच कितना दरिद्र व्यक्ति होता। इन तीनों में से एक शांत भाव से देख रहा है, जबकि दो नृत्य में लगे हुए हैं। पंखों को फड़फड़ाते हैं, हवा में उछलते हैं, इधर उधर दौड़ते हैं, कभी सिर को नीचे झुकाते हैं तो कभी थोड़ा थोड़ा अकड़ भी जाते हैं सिर को ऊपर उठा करके। और देखिए, पूरी पृथ्वी के ऊपर उड़ने वाले पक्षियों में ये सबसे ज़्यादा लंबी चिड़िया है। और उसके बाद भी इनका ये नृत्य, रिदम, गति अद्भुत है। मैं कोई बहुत बड़ा साहित्यकार नहीं हूँ, छोटा मोटा अदना सा रहा हूँ कभी, इसलिए मैं बयान नहीं कर पाता। अच्छे साहित्यकार, कवि हृदय व्यक्ति इसे ज़्यादा बयान करेंगे। आध्यात्मिक अर्थ भी लिए जा सकते हैं यहाँ। ये जीव और माया लगे हुए हैं नृत्य इत्यादि में, और भीतर जो साक्षी भाव है वह तीसरे सारस की तरह चुपचाप देख रहा है।